हेलो।
ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ Adv Dinesh Singh LLM ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ?
जी जी ਵੀਰ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Harpreet Singh Makhu ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੋ ਜੀ?
जी जी, बिल्कुल बढ़िया है।
ਦਿਨੇਸ਼ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾ ਇੱਕ ਲੇਖ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂ।
जी।
ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਦਲਿਤ ਸਮਾਜ ਹੈ ਇਹਦਾ ਹੌਸਲਾ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਆ, ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਆ।
जी। जी।
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵੱਧ ਸਕਦਾ।
बिल्कुल।
ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੈ, ਬਨੀਆ ਹੈ, ਗੁੱਜਰ ਹੈ, ਜਾਟ ਹੈ, ਅਹੀਰ ਹੈ, ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਦਾ ਹੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਹੈ, ਵੀ ਹੌਸਲਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ।
जी। जी।
ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੂਦਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਉਹਦਾ ਹੌਸਲਾ ਟੁੱਟਾ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀਣ ਭਾਵਨਾ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਮੇਰੀ ਤੇ ਜਾਤੀ ਬਹੁਤ ਨੀਵੀਂ ਹੈ।
हाँ जी।
ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿਉਂ ਪਈ?
जी। अ, ਵੀਰ ਜੀ, इसे लिखने की जरूरत इसलिए पड़ी कि हम अ, पूरे देश में इस समस्या है जो उसको देख रहे हैं कि जो जो दलित हैं, खास तौर पर शेड्यूल कास्ट के लोग, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी के लोग, इनके अंदर जो हौसला है वो खत्म किया गया।
ਹੂੰ। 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 ਹੂੰ।
ये बहुत बड़ी प्लानिंग के तहत खत्म किया गया।
ਹੂੰ।
अ, मेडिकल साइंस भी कहता है कि जो ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन ब्रेन है, अगर इसका कोई विकास होता है तो वो हौसले से होता है।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ।
बगैर हौसले के विकास नहीं हो सकता, ना तो शारीरिक विकास होगा ना मानसिक विकास होगा।
ਹੂੰ। ਹੂੰ, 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 ਹੂੰ।
तो जिन लोगों ने देश में वर्ण व्यवस्था और जो जाति व्यवस्था है उसको लोगों पर थोपा और जबरदस्ती से गुलाम बनाया, तो उन लोगों का इन्होंने हौसला तोड़ दिया।
ਹੂੰ। ਹਾਂ, ਵੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਵੱਧ ਸਕਣ।
हौसला तोड़कर हीन भावना भर दी, उनका मनोबल तोड़ दिया और इतने लेवल पर मनोबल तोड़ दिया और फिर वो मनोबल कंटिन्यूअसली तोड़ा गया, पर डे तोड़ा जाता है किसी को।
ਹਾਂ। ਓਕੇ।
जैसे आज से मैंने मैंने इन चीजों को फेस किया है कि जैसे कोई व्यक्ति है, अगर अपने गांव से दूसरे गांव जा रहा है, अगर उसको उस दौरान रास्ते में दो चार लोग अजनबी मिल गए, अनजान, तो वो पूछते हैं कि भाई बताओ किस जाति के हो, कहां से आए हो, कहां जा रहे हो।
ਹਾਂ। ਹਾਂ, ਹਾਂ। ਹੂੰ। ਹੂੰ, ਹੂੰ। ਓ।
तो जो जैसे ही जाति पूछी ना, तो जो दलित हैं, शूद्र हैं, अछूत हैं, उनको जाति पूछते हैं, तो जाति पूछते ही उसको हीन भावना का बोध होता है।
ਹਾਂ। ਹੂੰ।
उसका हीन भावना का बोध हुआ, उसने मेंटल अटैक किया उस पर, अरे ये तो फला जाति का है, नीच है, हट दूर दूर हट, दुत्कार दिया उसको।
ਜੀ। ਜੀ।
तो उस पर अटैक, जो मेंटल अटैक है, कंटिन्यूअसली हुआ। जैसे कोई बच्चा है, बचपन से अटैक हुआ और अब मेंटल अटैक होते होते वो तीस चालीस साल का हो गया, चालीस साल का या तीस का हो गया, जवान हो गया, तो उसका हौसला कंटिन्यूअसली तोड़ा गया, day to day, day to day तोड़ा गया।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ।
और जो तोड़ा गया हौसला, तो उसके जहन में ये बात बैठ गई कि मैं तो दलित हूं, मैं नीच हूं, मैं अछूत हूं, मैं शूद्र हूं।
ਵੀ ਮੈਂ ਨੀਚ ਹਾਂ। ਓ। ਹੂੰ, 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 ਹੂੰ।
जब ये बात उसके जहन में बैठ जाती है तो फिर वो मान बैठता है।
ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ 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 ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹੀਏ ਵੀ ਇਹ ਮੈਂਟਲੀ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਅਧੀਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਬੰਦਾ ਹੀਨ ਭਾਵਨਾ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਘਿਰਣਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਵੇ।
जी जी। जी।
जी, ये एक अ अ, गुरु साहिबान ने कहा है, मन के हारे हार है मन जीते जगजीत। तो ये जो भारत के जो दलित, शूद्र, अछूत लोग हैं, इनको मन मानसिक तौर पर हरा दिया है, मनोबल तोड़ दिया, हौसला तोड़ दिया।
ਹੂੰ। ਹੂੰ।
जो लोग मन से हार जाते हैं वो कुछ कर ही नहीं सकते।
ਓਕੇ।
इसलिए, इसलिए गुरु साहिबान ने सिक्खी की साधना की, ताकि ये जिन लोगों का हौसला और मनोबल टूटा हुआ है, ताकि इनका मनोबल बढ़ाया जा सके।
ਹੂੰ। ਹੂੰ।
गुरु साहिबान ने इनको हथियारबंद बनाया, जैसे शूद्रों को, अछूतों को दुत्कार दिया कि तुम शस्त्र धारण नहीं कर सकते। गुरु साहिबान ने उनको एक नहीं दो दो कृपाण दी, एक मीरी की, एक पीरी की।
हाँ। क्या बात है। ਹੂੰ।
जिन लोगों को पानी नहीं पीने दिया जाता था, उन लोगों के लिए गुरु साहिबान ने सरोवर बनवाए।
ਹੂੰ। ਹੂੰ।
उन लोगों को गुरु साहिबान ने अमृत चखाया।
ਵਾਹ।
जिन लोगों को कपड़े नहीं पहनने दिया जा, जाते थे, उन लोगों को अच्छे कपड़े पहनाए। जिन लोगों को पगड़ी नहीं बांध, बांधने दी जाती थी सिर पे, उनको दस्तार सजवाई। एक एक नहीं, दो दो दस्तार, दो माला सजवाया।
ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਛੋਟੀ ਤੇ ਉੱਤੇ ਵੱਡੀ। ਜੀ।
जी जी, दुमाला सजवाया।
ਹੂੰ।
जिन लोगों को घोड़े पर चढ़ने की मनाही थी, उन लोगों को गुरु साहिबान ने घोड़े की सवारी करवाई। एक नहीं, दो दो घोड़ों की सवारी करो।
ਵਾਹ। ਹੂੰ।
जिन लोगों को ये लोग अछूत, शूद्र और नीच कहकर दुत्कारते थे, गुरु साहिबान ने उन्हें सरदार बना दिया और उनका हौसला बुलंद किया।
ਇੰਜ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਜੜ ਸੀ ਉਹ ਲੱਭ ਲਈ ਹੈ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਟੁੱਟੇ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਨੇ, ਹੌਸਲੇ ਪਸਤ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ।
जी।
ਇਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਹੌਸਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਗਾਇਆ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਦਾ ਗੁਲਾਮੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਓ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜੀਏ, ਰਾਈਟ ਦੀ ਖਾਤਰ ਫਾਈਟ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਹਥਿਆਰਬੰਦ ਹੋਵੋ, ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੜੋ, ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹੌਸਲਾ ਪੈਦਾ ਕਰੋ, ਹੈ ਨਾ ਜੀ।
जी। हाँ जी, गुरु जी। जी जी, जो, जो ब्राह्मण है, ब्राह्मण उसने हौसला लोगों का तोड़ा, हौसला तोड़ा तो गुरु साहिबान ने उसको पकड़ लिया कि हाँ, यहाँ से ये चीज हो रही है, इनका मनोबल तोड़ दिया गया है, हौसला तोड़ दिया गया है, अब हमें इनका हौसला बुलंद करना पड़ेगा।
ਹੂੰ।
तो गुरु साहिबान ने इतना हौसला बुलंद किया, गुरु साहिबान कहते हैं, चिड़-, चिड़ियों से मैं बाज लड़ाऊं, गीदड़ों को मैं शेर बनाऊं, सवा लाख से एक लड़ाऊं, तबे गोविंद सिंह नाम कहाऊं।
ਹੂੰ। ਵਾਹ। ਹੂੰ।
इतना हौसला भर दिया कि मेरा एक सिंह सवा लाख के बराबर होता है, और उसको प्रैक्टिकल करके बताया, दिखाया गुरु साहिबान ने।
ਹੂੰ, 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 ਹੂੰ।
तो ये एक हौसले वाला हमको रास्ता दिया है गुरु साहिबान ने। तो मुझे फील हुआ कि इस बात को लिखना चाहिए, तो मैंने लिखा।
ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਲੇਖ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਵੀ ਜਿਸ ਧਰਮ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਇਆ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਠੋਕਰ ਮਾਰੋ ਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੌਸਲਾ ਜਗਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਣੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬਣੋ।
जी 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 बिल्कुल।
ਜੀ।
अ, ज-, अ, इसको तो डॉक्टर अंबेडकर साहब है वो भी कहते हैं, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर कहते हैं कि हिंदू धर्म गुलामों को गुलाम बनाए रखने का एक षड्यंत्र है, जिसे जल्दी से जल्दी त्याग देना चाहिए।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ, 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 ਹੂੰ।
जो भी व्यक्ति इस हिंदू धर्म में फोल्ड में इसमें है और गुलाम है, अछूत है, शूद्र है, नीच है, जिसका सदियों से शोषण हो रहा है, तो ये जो शोषण हो रहा है इसका भी मेन कारण है कि अब जैसे कोई, अ, शूद्र अछूत है, दलित है,
ਹੂੰ। ਹੂੰ, ਹੂੰ। ਜੀ। ਹੂੰ।
तो उस परिवार में पलता बढ़ता है, तो उसकी जो टीचिंग होती है, तो वो टीचिंग भी गुलामी वाली होती है।
ਹੂੰ। हाँ।
उसे बचपन में ही सिखा दिया जाता है, बेटा हम अछूत हैं, हम नीच हैं, हम छोटी जाति के हैं।
ਓਕੇ। ਹੂੰ।
जब पंडित जी आए तो खड़े हो जाना, उनको पायलागे बोलना, चारपाई में मत बैठना उनके सामने। ये सारी गुलामी वाली टीचिंग सिखाई जाती है बचपन से ही।
ਓਕੇ।
तो जब तक ये लोग उस फोल्ड में रहेंगे तब तक गुलामी वाली टीचिंग पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होती रहेगी और वो उस गुलामी से बाहर नहीं निकल पाएंगे।
ਹੂੰ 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 ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੇਗਾ ਵੀ ਸੰਗਤ ਇੱਕ ਹੈ, ਪੰਗਤ ਇੱਕ ਹੈ, ਸਰੋਵਰ ਇੱਕ ਹੈ, ਬਾਟਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਕਕਾਰ, ਵਿਚਾਰ, ਅਧਿਕਾਰ ਇੱਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਨੈਚੁਰਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹਾਂ।
ਅਗਰ ਜੀ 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 ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ बिल्कुल बिल्कुल। तो वहां जो टीचिंग है वो टीचिंग ही गुलामी वाली है, तो हौसला टूटेगा उस टीचिंग से।
ਹੂੰ। ਹੂੰ।
हौसला, जिन लोगों को हौसला टूट जाता है वो कुछ कर ही नहीं सकते।
ਹੂੰ ਹੂੰ। ਹੂੰ।
हौसला तोड़ दो तो ब्राह्मण और जो क्षत्रिय वैश्य हैं, इन्होंने मिलकर षड्यंत्र किया और हौसला तोड़ दिया भारत के शूद्रों का, अछूतों का, दलितों का।
ਹੂੰ।
जब इनका हौसला टूटा हुआ है, ये भले ही नब्बे परसेंट हैं, जब इनका हौसला टूटा हुआ है तो ये कुछ नहीं कर सकते।
ਹੂੰ।
जो तीन परसेंट लोग हैं वो पूरे देश पर राज कर रहे हैं।
ਓ।
अब देखिए, सिखों का हौसला इतना बुलंद है, गुरु साहिबान ने जो हमें दात दी है, इसकी वजह से हमारा हौसला इतना बुलंद है कि हम देखो किसान आंदोलन हुआ उसको फतेह करके बताया।
ਹੂੰ।
सिख जहां भी हो वहां सेवा भाव में आगे खड़े रहते हैं, हौसला बुलंद है इसलिए।
ਹੂੰ। ਹੂੰ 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 ਹੂੰ। ਜੀ।
और डरते भी हैं लोग,
ਹੂੰ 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 ਹੂੰ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਿਹਾ।
डरते जी जी
ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਹੌਸਲਾ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇਹੀ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਅਛੂਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨੀਚ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਦਲਿਤ ਹਾਂ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਉਲਟ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਤੇ ਉਹ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੈ, ਮੈਂ ਠਾਕੁਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਨੀਆ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਜਾਟ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਅਹੀਰ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਹੌਸਲਾ ਜਿਹਾ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੀ ਉੱਚ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਹਾਨ ਹਾਂ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀਨ ਭਾਵਨਾ ਹੁੰਦੀ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹੀ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਾਪ ਦਾਦਿਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਜੱਟ ਭਰਾ ਕਹੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਹੇ ਜਾਂ ਅਦਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਹੇ ਵੀ ਸਿੱਖੀ ਸਾਡੀ ਜਨਮ ਜਾਤ ਹੈ, ਤੇ ਸਿੱਖੀ ਕਮਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਹੈਨਾ।
जी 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 जी
ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀਨ ਭਾਵਨਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਅਛੂਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਨੀਚ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਜੋ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਇਆ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਵਾਂ। ਫਿਰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ਾਰ ਗੁਣਾ ਵੱਧਦਾ ਹੈ ਜੀ।
जी बिल्कुल वीर जी।
ਜੀ।
और एक चीज और है जो हौसला जिससे तोड़ा जाता है वो है जाति।
ਹੂੰ। ਜੀ।
जाति के आधार पर हौसला तोड़ा जाता है।
ਹੂੰ।
अब जाति की अगर कोई डेफिनेशन पूछे कि जाति की डेफिनेशन क्या होगी, तो लोग अपने अपने तरह के तरीके से बताएंगे, लेकिन जो मैं समझता हूं वो मैं आपको बता रहा हूं।
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹੂੰ।
जो जाति है वो एक रेजिमेंट है, फौज है, फौज है।
ਓਕੇ। ਹੂੰ
रेजिमेंट है, रेजिमेंट का काम होता है नीचे वाले को कुचलना और ऊपरी वाले को प्रोटेक्ट करना।
ਓਕੇ।
जैसे मान के चलिए कोई अहीर है, गुज्जर है या जाट है, वो ब्राह्मण ठाकुर बनिया को तो सलाम करेगा,
ਹੂੰ। ਹੂੰ। ਹਾਂ।
उनके तो पैर छुएगा, लेकिन उससे जो नीची जाति के लोग हैं उनकी, उनके साथ वो तानाशाह बन के पेश आएगा, उनका शोषण करेगा, उनको ये दिखाएगा देख हम ऊंची जाति के, तू नीच जाति का है।
ਹਾਂ। ਓਕੇ। ਹੂੰ।
लेकिन है वो भी नीच। <laughs> हिंदू व्यवस्था के अनुसार वो भी नीच है।
<laughs>
अब मान के चलिए जो एक जाति की बात हो रही है तो वो कहना जरूरी है।
ਹੂੰ।
मान के चलिए चमार जाति है, चमार जाति को हिंदू धर्म के जितने भी ठाकुर ब्राह्मण बनिए वो नीच मानते हैं, लेकिन जो चमार है ना वो ये कहता है कि देखो भंगी है जो वाल्मीकि है वो हमसे नीच है, तो वो उस पर तानाशाही दिखाएगा।
ਹੂੰ। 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 ਹਾਂ। ਹੂੰ।
तो जो कास्ट है वो एक रेजिमेंट की तरह है और ये हौसला तोड़ने के लिए बनाई गई है। यानी ऊपर, ऊपर वालों को प्रोटेक्ट करो, उन ऊपर वालों की सेवा करो, उनकी रक्षा करो, और नीचे वाले हैं उनको कुचलो, उनके साथ शोषण करो।
ਓਕੇ। ਹੂੰ। ਜੀ, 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 ਜੀ।
तो मनोबल इस तरह से तोड़ा गया है।
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਢੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਅ, ਸਰਦਾਰ ਦਿਨੇਸ਼ ਸਿੰਘ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿ ਵੀ ਸਰਦਾਰ Dinesh Singh LLM, ਅਕਸਰ ਹੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਜਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਲਿਖਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਵੀ Dinesh Singh LLM ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਯਤਨ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਲਾਇਰ ਹੋ, ਐਡਵੋਕੇਟ ਹੋ ਔਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁੱਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਚੱਕਦੇ ਹੋ।
जी जी जी
ਸੋ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਸਰਦਾਰ ਦਿਨੇਸ਼ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਵੀ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਆਇਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਲਿਖਤ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਾਂਗਾ।
जी वेलकਮ। ठीक है वीर जी, मुझे आपसे बात करके बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छा लगा।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ।
जी जी, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।